Hello friends, कैसे हैं आप सब? So, आज हम बात करेंगे Shri Lanka Civil War की Okay, so यह Part 1 है And it is presented by me, Rahul Agrawal So, इस Part 1 में हम देखेंगे की Shri Lanka Civil War था क्या What was LTDE लिट्टे क्या था Reason behind Shri Lankan Civil War और साथी साथ India का क्या involvement था हम यह सारी चीजें इस Part 1 में देखेंगे और Part 2 में हम आगे की जो continuation है वो सारी चीजें देखेंगे So, this is presented by me Rahul Agrawal और यह हमारा course है discussion on important topics of history guys So, इस course में हम उन सारे issues की बात करते हैं जो भले ही history के topics हो गए हो भले ही इनका relevance history से हो लेकिन वो हमारे आज के time में भी बहुत जादा relevance रखते हैं और हमारा जो आने वाला time है उसको कहीं ने कहीं तक वो बहुत प्रभावित करेंगे So, यह जो भी issues मैं उठाता हूं यहाँ पे Basically यह हमारे contemporary world को जो हमारा आज का time है और आने वाला time में उसको बहुत हद तक प्रभावित करने वाले हैं Okay So, आप इसको बहुत focus हो के ध्यान से पढ़िएगा और देखिएगा So, हम start करते हैं Basically, this is me And in case you want to read more Then you can read it from here Okay So, जैसा कि होता है summary Last में पताई जाती है But मैं start ही summary से करता हूं So, basically, Sri Lankan civil war क्या था Civil war का मतलब क्या होता है Hindi में civil war को कहा जाता है Greh Yud जब अपने ही देश में अपने ही लोगों के बीच लडाई होती है तो उसको basically civil war कहा जाता है तो ये लडाई हुई थी लिट्टे और Sri Lankan government की बीच में ये एक armed conflict थी और इसकी शुरुवात हुई थी 23rd July 1983 So, ये date, crude date याद रखना ज़रूरी नहीं है बस आप 1983 याद रखिए ताकि आप एक idea लग सकेगी कि ये कि ये कितने साल पुरानी बात है Okay So, लिट्टे को Tamil Tigers भी कहा जाता है और main मुद्दा ये था कि जो लिट्टे वाले थे वो चाहते थे कि एक Tamil state एक independent Tamil state क्रेड किया जाए शिलंकन आइलेंड के north और east में So, ये शिलंका का map है तो ये इंडिया है ये पार्क स्ट्रेट से यहाँ पे शिलंका differ होता है मतलब जुड़ा हुआ है एक तरह से So, ये northern part जो जाफना का है और ये जो eastern part है So, इस पार्ट में लिट्टे वाले जो है एक independent Tamil state create करना चाहते थे अब इसके reason क्या थी और बाकी क्या वजह थी ये सारी चीज़े मैं आपको आगे बताऊँगा So, जो state बनाना चाहते थे उसको Tamil इलम नाम देना चाहते थे और ये war finally 2009 में खतम हुआ आज से 8 साल पहले जब शिलंकन में लिट्टे ने लिट्टे को हरा दिया तो war start हुआ लिट्टे और शिलंकन गॉर्मेंट के बीच में जो लिट्टे वाले थे वो इंडिपेंडेंट स्टेट क्रियेट करना चाहते थे Tamil का और ओवियस सी बात है शिलंकन गॉर्मेंट ऐसा नहीं होने देना चाहती थी लडाई हुई ग्रिह युद्ध हुआ बहुत सारे लोग मारे गए बहुत नुकसान हुआ और फाइनली लिट्टे वाले हार गए और वर्क हतम हुआ ठीक यह समरी थी अब हम देखेंगे कि कैसे शुरुआत हुआ सो शिलंका को पहले सिलोन नाम से चाना जादा था और इंडिया की तरह शिलंका में भी ब्रिटेन का रास था सर और मैम और जैसे इंडिया को 1947 में इंडिपेंडेंस मिली थी शिलंका को 4 फेब 1948 में इंडिपेंडेंस मिली थी लेकिन वो 1972 थक डोमीनियन था डोमीनियन मतलब की डोमीनियन और रिपब्लिक में भी डिफरेंस होता है So, Dominion मतलब की वो entirely sovereign नहीं था, वो अभी भी British crown के अंदर ही था But finally, वो Republic बना 22 May 1972 को So, Republic मतलब की, जैसे India Republic है So, Republic उसे कहा जाता है, जिसका head of the state, जिस country का head है, वो लोगों के द्वारा चुना जाए So, हमारा head एक तरह से president प्रणव मुखर जी है, So, उनको चुना है किसने, MP और MLS ने, और MP और MLS को किसने चुना है हमने So, indirectly प्रणव मुखर जी को चुना है, लोगों ने, So, Republic उसे ही कहा जाता है और Sri Lanka 1972 में Republic बना, और finally Ceylon का नाम change करके Sri Lanka हुआ 1972 में ठीक, तो इस conflict की शुरुआत basically हुई थी जब colonial government चल रही थी शिलंका में और बताया जाता है कि, हाँ, एक चीज़ मैं आपको यहाँ और बता दूँ कि Sri Lanka में majority है, वो सिनालीज है और minority तमिल्स है, तो यह majority और minority की ही basically लड़ाई है, और सिनालीज का जो majority religion है वो है बुद्धिस्ट, बहुत धर्म माननेता है शिलंका में तो मतलब बताया जाता है कि, पास्ट में सिनालीज और तमिल्स के बीच में कोई conflict नहीं था, उसकी शुरुआत हुई थी communal representation से, सो colonial government जो UK की, ब्रिटेन की government थी, उसका तो मतलब काम ही था, divide and rule, वही उन्होंने इंडिया में भी किया Hindu Muslim को लड़ा के और अलग पाकिस्तान बनी गया finally, तो वही यहां पे इन्होंने किया था, सिनालीज और तमिल्स के वीच में communal representation लाके, मतलब की communal representation मतलब की सिनालीज है त तो उनकी अलग constituency होगी, वहां पे सिर्फ सिनालीज ही वोड देंगे सिनालीज केंडिडेट को, और तमिल्स ही वोड देंगे अपने तमिल केंडिडेट को, तो उन्होंने वहां पे एक तसरी divide पैदा किया, यहां से शुरुआत हुई थी इस conflict की, अब 1948 में 4 February को शिलंका अजाद हो गया था, अब आजाद होने के बाद सारे rules वगर अब शिलंका के खुद की government बनाएगी, तो पहला act आया, शिलॉन Citizenship Act 1948, तो इस particular Citizenship Act ने, जितने भी Indian तमिल्स हैं, उनको citizenship देने से मना कर दिया, और उनको stateless कर दिया, बेसिकली इंडियन तमिल्स के voting rights भी छीन लि नहीं आ रहा था कि किया क्या जाए, अब ये तो चलो ठीक है, अब उसके बाद एक और act आया, जिसका नाम है Sinhala Only Act of 1956, अब इस act ने क्या किया, इस act ने, जो Sinhalis, जो majority है, उनकी जो Sinhala language है, उसको official language बना दिया country का, ठीक है, अब हर government jobs में, और हर जगा Sinhala language ही बोले जाने ल जाती थी, और अगर कोई job, कोई किसी important position में था, Tamil, Tamil minority का, तो उसको हटा दिया जाता था, ये बोलके कि तुम Sinhalis में fluent नहीं हो, ओके, सो आप देख सकते हैं कि ये citizenship act, Ceylon का, Sinhala Only Act of 1956, तो ये सारी चीज़ें क्या कर रही है, ये सारी चीज़ें, जो majority, minority थी, शिलंका की, उस इसको बहुत ही जादा, वो dissatisfy हो गए, और उनको पूरी तरह दबाने की कोशिश की जा रही है, majority Sinhala government द्वारा, ओके, सो इस act के द्वारा, Tamil जो है, जितने भी important position में थे, वो सारी अपनी jobs वगरा सब खोने लग गए, और हर जगा Sinhalis ही चलने लगी, और इनको Sinhalis आती नह से, और यहीं से civil war की एक तरह से बुनियाद रखी जा चुकी थी, ठीक है, discriminatory state policies जैसा कि मैंने आपको बताया कि मतलब कोई exam होती थी, तो उसमें Sinhalis बच्चे जो होते थे, उनको, उनका cut of 200 गया है, तो tamilions का cut of 250 जाता था, तो मतलब कुछ भी करके उनको job नहीं देना, उन सारी चीजें, state जो government है, majority Sinhalis government जो शेलंका की थी, वो ये सारी चीजें कर रहे थी, ठीक, anti-tamil violence, एक तरह से पूरा जो sentiment ही था, वो anti-tamil था, और साथी साथ, tamilions का rights के लिए struggle, ठीक, ये सारी चीजें जो है, एक तरह से tamilions को militant बना दिया इन सारी चीजोंने, और वो फिर revolt में आ गये, पहले तो वो उन्होंने बहुत कोशिश की अपनी मांगें मनवाने की, लेकिन जैसा हर जगा होता है, government अगर मांग नहीं माने, तो फिर finally जो discontent minority groups हैं, वो एक तरह से armed conflicts के तरीके अपना लेते हैं, उनके पास और कोई उपाय नहीं होता, so इनी सारी चीजों से फिर पैदा हुआ लिट्टे, ठीक है, Tamil Politico Militant Group लिट्टे पैदा हुआ 1976 में, ठीक, वैसे लब armed groups बहुत सारे बनने स्टार्ट होई गए थे, 1960 से ही, लेकिन फिर finally, 1976 में लिट्टे बना, और लिट्टे की उच्छा इंपॉर्टेंट है, ये सारे चीज़े हम आगे देखें लिट्टे के बनने के बाद क्या हुआ, कि अभी तक तो डिमांड एक तरह से, खुद को साथ में लाके एकमोडेट करने की चल रही थी, कि हमें स्रिलंकन गवर्मेंट में एक पोजिशन दी जाए, और हमें साथ में रखा जाए, और हमारी राइट्स का ख्याल रखा जाए, लेकिन लिट्टे के बनने के बाद जो डिमांड थी, सेपरेशन की हो गई, अब वो चाहते थे कि एक इंडिपेंडेंट स्टेट ही क्रियेट किया जाए, बिकॉस उनको विश्वास हो गया था कि सिनालीस गवर्मेंट कुछ नहीं करने वाली हमारे लिए, ठीक है, तो उनक के लीडर थे, प्रभाकरन, बेसिकली अब वो सेपरेशन की मांग को जोड़ सोड़ से उठा रहे थे, तो पहले जो डिमांड थी वो थी एक और्टोनोमस तमिल स्पिकिंग रीजन क्रियेट करने की, नौर्थ और इस्ट में जैसा कि मैंने आपको बताया, इस नौर्थ और में तमिल स्पिकिंग और्टोनोमस रीजन क्रियेट करने की मांग थी, बेसिकली एक स्टेट की तरह, कि हाँ भई हम सेंट्रल गवर्मेंट में रहेंगे, लेकिन एक फैडरल ताइप का सिस्टम होगा, लेकिन उसके बाद ये डिमांड जो है चेंज हो गई, इंडिपेंड इस गवर्मेंट का एक अडियल रविया देख के जो तमिल लीडर्स थे और जो आम्ड ग्रूप्स थे उन्होंने अब सेपरेशन की बात की और बोला कि हम तमिल इलम नाम का एक सेपरेट स्टेट बनाएंगे, ओके, सो एल्टी टी ए, बहुत से लोगों को फुल फॉल फॉ जितनी ये सारी लडाईयां हो रही थी और डिसकंटेंट का एक महौल था, बहुत सारी आम्ड ग्रूप्स बनी, ओवियस सी बात है, लेकिन लिट्टे ने ही डॉमिनेट किया, उस पूरे लेंड्सकेप को, उस पूरे सीन को, उस पूरे वार के एक महौल को हम लिट्टे का ह इस पूरे लिट्टे के जितने भी मेंबर से हैं, उनकी एफिशेंसी, डिसिप्लीन ये सारी चीजें, लिट्टे को बहुती पाउरफुल ग्रूप बनाया इसने, और लिट्टे बहुती कम टाइम में एक बहुती इमिनेंट और एक काफी पाउरफुल ग्रूप बन चुका लंकन के साथ बाद में मिल जाएंगे, और कमप्रोमाइस कर लेंगे, और प्रभाकरण ये नहीं चाहता था, और वो चाहता था कि स्रिलनका के गुर्वर्मेंट के साथ आ्म ग्रूप ना मिले, और हमारी जो सेपरेट स्टेट की मांग है, वो जारी रहे, ठीक है, अब ये लिट्टे ही था राजीव गांधी की जो हत्या हुई थी उसके पीछे लिट्टे ही था विकॉस वो नहीं चाहते थे राजीव गांधी पावर में आया यह सारी चीजें यह क्या थी मैं आपको आगे बताऊंगा और finally जो लिट्टे की defeat हुई प्रभाकरन को मारा गया 2009 में उसी ने civil war को खतम किया तो basically लिट्टे के बारे में ये थोड़ा सा brief में आपको बता रहा हूँ अब इंडिया का क्या involvement और इंडिया का क्या angle था तो सीदी जी बात है इंडिया के नीचे स्य लंका है साउथ में और इंडिया के बगल में इतनी लड़ाई हो रही है तो इंडिया को कहीं न कहीं ये चीजें effect करती हुई और साथ ही साथ मामला tamil rights का था तो इंडिया की तमिल नाडू से बेसिकली शिलंका में जितने भी इंडियन तमिल्स हैं जो प्लांटेशन वर्कर्स की तरह जो रूल में गए थे तो कहीं ने कहीं इंडिया से तमिल नाडू से एक तमिल सेंटिमेंट बनाई है और तमिलियन राइट्स को लेके हम भावुक होई जाते हैं और साथ ही साथ इंडिया अपने आपको एक रीजनल पावर की तरह इस्टैब्लिश करना चाहता था तो अगर ऐसा करना है तो फिर अ आपको रिस्पॉंड करना ही पड़ेगा तो इसलिए फिर इंडिया ने साथ रिस्पॉंड किया तो इस्टार्टिंग में तो ये प्रो तमिल्स थे और इन्होंने लिट्टे को बहुत मिलिटरी सपोर्ट, ट्रेनिंग, आम सपोर्ट, बहुत सारी चीजें दी और एक तरह स सेपरेटिस्ट मुवमेंट को हेल्प कर रहा है और उनको लगा कि अगर इंडिया जैसी कंटरी प्रभाकरन को हेल्प करेगी तो कहीं न कहीं फिर ये इंडिपेंडेंट स्टेट की मांग और बढ़ जाएगी और ऐसा भी हो सकता है कि उनको ये मांग मांगनी पड़े, राजीव गांधी तो देखते हुए उन्होंने उनसे इंडिया शिलंक का एक पीस कोड साइंग और आप प्रोविंसेदा साथ प्रणक को ऑन वोड़ेंगे और ऊंकोوسट सेट बनाएगे और उनको इनको पिडार लू ये वा करेंगे और इक ढहाना है राइड्स देंगे जिसका नाम है 13th Amendment तो यह सारे चीज़े आप न्यूस पेपर में पढ़ते होंगे अभी भी कि 13th Amendment क्या है यह सारे चीज़े आते रहती हैं तो जैवर्धेने ने बोला कि हम 13th Amendment अप्लाई करेंगे और जो नौर्थ और इस्ट में हम उनको भी पावर देंगे और डिवालूशन करेंगे और साथ ही साथ इंडिया ने अग्री किया कि वो लिट्टे को सपोर्ट नहीं करेगा और अपने पीस कीपिंग फोर्स भेजके नौर्थ और इस्ट में ओर्डर मेंटेन करने की कोशिश करेगा और फाइनली जब वीपी सिंग की गववर्मेंट थी तो इंडियन पीस कीपिंग फोर्स ने श्रिलंका से वो उन्होंने श्रिलंका को लीव कर दिया 1990 में वो वहां से वापीस आ गये इस पर्टिकुलर पार्ट में इतना ही आगे मैं आपको बताऊंगा कि क्या वार कैसे खतम हुआ और लिट्टे की हार क्यों हुई क्या कारण था और साथी साथ मैं ये भी बताऊंगा कि अभी फाइनली क्या कंडिशन है और किस मांग को लेके मतलब फाइनली डिसाइड हुआ और साथ ही साथ हम थोड़ी बहुत United Nation के Human Rights Council के भी जो war crimes है श्रिलंका के against, उसमें उसकी भी थोड़ी बहुत बात करेंगे, so ये सारी चीजे next part में, और आपको कोई भी doubt हो तो आप नीचे comment कीजिए and do rate and review and share the videos guys and do follow me by comment by copy pasting this link so do watch the second part, thanks for watching, have an awesome day hello friends, कैसे हैं आप, so आज हम फिर से बात करेंगे श्रिलंका civil war के बारे में, so part 1 में आपने देखा श्रिलंका civil war क्या है और उसके क्या-क्या issues थे, क्यों minority और majority के बीच में conflict हो रहा था और minority की demand क्या थी, और क्या India का involvement था और लिट्टे क्या था okay, so this discussion on important topics of history and presented by me, Rahul Agrawal, so इस course में हम उन सारे issues के बात करते हैं जो हमारे contemporary world में काफी जादा importance रखते हैं okay guys, so this is me और अगर आपको कुछ और पढ़ना हो मेरे बारे में, तो यहां से आप देख सकते हैं okay sir and ma'am, so do get started and मेरी एक request है, it's my humble request कि do watch part 1 before watching this, तभी आपको समझ में आएगा, और मेरा main aim यह है कि आप Sri Lanka civil war के बारे में आप इतना जान लें, इतना आपको पता हो जाए, ताकि अब newspaper में Sri Lanka's related कुछ भी news item international page में आता है तो आप उसको एक बार में समझ पाएं और आज का जो editorial था Sri Lanka issue के उपर वो भी आप बड़ी ही आसानी से comprehend कर पाए और आपको पता चले कि यह क्या issue है किस चीज के बारे में बात की जा रही है और मेरा यही aim है इस course को बनाने का, कि आपको उन हर topic से एक बार बस आपको अवगत करा दिया जाए आपको उसकी knowledge दे दी जाए ब्रीफ में ताकि आप उसके बारे में जान सकें और यही हमारा काम है जैनरल आइडिया लेना specialized study, PhD तो मैं हर topic के उपर दिन दिन भर बोल सकता हूँ कोई फाइदा नहीं है उस चीज का जैसा कि मैंने बताया था समरी में पहले बता देता हूँ civil war, basically लिट्टे और शिलंकन गॉर्मेंट के बीच में एक लड़ाई थी, armed conflict थी 1983 में start हुआ था और जो लिट्टे तमिल टाइगर्स थे वो एक तमिल इंडिपेंडेंट तमिल जो भी मैजोरिटी के एरिया से नौर्थ और इस लंकन आइलेंड में तो वो वहाँ पेक इंडिपेंडेंट तमिल स्टेट बनाना चाहते थे और बेसिकली सीधी सीधी सी बात है कि शिलंकन गॉर्मेंट ऐसा नहीं होने देना चाहती थी और दोनों के बीच में लड़ाईयां start हुई और civil war हुआ और फाइनली फाइनली 26-25 इयर्स बात 2009 में शिलंकन मिलिटरी ने LDTE को हराया और उसके लीडर प्रभाकरन को मार गिराया और फाइनली civil war खतम हुआ ठीक है तो पिछले पार्ट में आपने देखा था क्या-क्या इशूस थे और क्या ऐसे एक्ट्स थे सिधाला मेजॉरिटी ने ऐसे क्या एक्ट्स क्रियेट किये गॉर्मेंट ने जिसकी वज़े से तमिल मैनॉरिटी को दिक्कते हुई और उनका डिस्साटिस्पेक्शन बढ़ा और ट्रस्ट खतम हो गया गॉर्मेंट के प्रति और अब वो चाते थे कि अलग ही एक स्टेट बने ठीक है यह नॉर्दन एरिया है यह इस्टन एरिया है ठीक जहां पे मांग हो रही थी तमिल इंडिपेंडेंट स्टेट बनाने की इस पर्टिकुलर एरिया और यह जो साउट वाला जो यह एरिया है यह पूरा एक तरह से आई हो रही है war civil war हो रहा है तो basically peace process की भी कोशिश की जाती है दोनों तक्षो को बुला के बात करके ताकि कोई एक beach का solution निकाल लिया जाए और लडाई रोग दी जाए तो इस case में भी peace process हुए और basically 9-11 के attacks के बाद 9-11 के attack के बाद क्या हुआ था कि जितने भी non-state actors type के जो group होते थे separatist group basically उनको एक apprehension से उनको देखा जाने लगा और ऐसा सोचा जाने लगा कि ये खत्रा है देश के लिए और एक तरह से आतंगवादी संगठन के नजरों से उनको देखा जाने लगा और viewpoint basically बदल गया था 9-11 attack के बाद तो international pressure और साथ ही साथ United State का जो direct support मिल रहा था शिलंकन government को उसने मजबूर किया लिट्टे को कि वो एक peaceful settlement करे इस conflict के लिए और इस लडाई को छोड़के बातचीत का एक रास्ता पनाए और एक beach की एक जो बोलता है beach का solution एक निकालने की कोशिश की जाए तो Norway ने effort किया था ये 2002 में ताकि वो government शिलंकन government और लिट्टे को बुला के एक negotiation करें और एक ceasefire agreement किया जाए तो 2002 में ये agreement हुआ जिसमें कि Norway और जितने भी Nordic countries है उन्होंने ये agree कि वो एक joint मतलब वो monitor करेंगे इस ceasefire को और साथ ही साथ वो कोशिश करेंगे कि ये और लडाई आगे ना बढ़े ठीक है तो ये start तो हुआ materialize भी हुआ और government ने जितने भी rebel जो north और east वाले जो लिट्टे के held areas थे उनमे relaxation दी और साथ ही साथ जो एक दूसरे के जो prisoner of wars थे उनको भी exchange किया release किया और साथ ही साथ लिट्टे ने भी उस independent state की demand को छोड़ दी और एक तरह से federal solution की बात उन्होंने मान लिया so basically ऐसा लग रहा था कि लड़ाई खतम हो गई है और एक solution पर आ गए है लेकिन 2003 में ही साथ ही साथ 2004 यह 14 हो गया है sorry for that यह आप correct कर लेना 2004 में जो सुनामी आई थी तो उसके बाद जितने भी AIDS मिली international जो मदद मिली शिलंकन government को तो differences आ गए कि Tamil एरिया में उस सहायता को कैसे ब particular ceasefire में जितनी भी चीजों के लिए वो agree किये हैं तमिलियंस को देने के लिए वो नहीं मान रहे हैं और आखिरकार वो धोखा दे रहे हैं हमें तो इन सारी चीजों को देखते हुए लिट्टे ने ceasefire की talks को finally suspend कर दिया और उसको cancel कर दिया और उसके बाद पिर नॉर्वे ने इंटर्मीडरी बनने से मना कर दिया और यह पूरा का पूरा प्रोसेस पीस प्रोसेस जो है एकदाफ खतम हो गया समझ लीजे आप ऐसा की पूरा मिट्टी में मिल गया और फिर से लडाई जो है जसकी तस condition वैसी की वैसी हो गई तो यह पीस प्रोसेस सीजफायर करने की जो मांग उनकी पूरी करने की बात कर रही है वो पूरा नहीं कर पा रही एक्चुल में और ठियोरी में जो लिखा है वो practically ground में नहीं हो रहा तो फिर उनको लगा कि हमें यह मांग अपनी जो independent state की मांग है वो जारी रखनी चाहिए और इस पीस प्रोसेस को खतम करना और लिट्टे के जवान मरे साथी साथ इनोसेंट सिविलियंस भी मारे गए तो basically एक लाग क्या सपस टोटल जाने गई तो finally हम देखेंगे कि लिट्टे की हार क्यों हुई अब लिट्टे इतना बड़ा armed group था और इतने powerful एक particular प्रभाकरन के अंदर वो हो गए थे फिर ऐसा क जैसा कि मैंने आपको बताया 9-11 अटेक के बाद जितने भी non-state actors थे उनको एक terrorist की निगा से देखा जाने लगा तो फिर उसके बाद US भी help करने आया और Shilankan government की और India और China का भी help मिल रहा था Shilankan government को जैसा कि मैंने आपको बताया था जो peace accord India के और Shilanka की बीच में साइन हु और Rajpaksha government जो वहां पे उस time incumbent government थी 2009 के आस पास तो उन्होंने भी लिट्टे को band कर दिया और साथी साथ उसको एक terrorist group की तरह ब्रांड किया हर एक international country में और 32 ऐसे देश हैं जहां पे उसको band करके एक आतंगवादी group का दरजा दिलवा दिया तो उससे जो लिट्टे को बाहर से साहता मिलती थी वो भी बंद हो गई और लिट्टे पूरी तरह से weak हो गया और पूरा एक जिसको बोलता है एक all out war श्रिलंकन government ने लिट्टे के against छेट दिया और आखिरकार 2009 में हरा ही दिया तो लिट्टे भी पूरी तरह weak हो गया था और जो उसके eastern में जो लिट्टे का एक faction था करोना faction जिसको बोलते हैं तो कहीं न कहीं उसका इंडियन government से इंडियन जो research and analysis intelligence wing हमारी इंडिया की raw है तो उससे connection होने लगा तो वो defect कर गया LTTE से और ये सारी चीजें पूरी तरह से लिट्टे को खोकला कर चुकी थी और उसको बहुत ही weak कर चुकी थी और साथी साथ लंकन government का attack चली रहा था तो ये दो-चार factors थे जिन्होंने लिट्टे को कम्यूर बनाया और फिर finally लिट्टे की हार भी और civil war खतम हुआ okay so human right violations और brutality में हम देखेंगे कि UN data show करता है कि कम से कम एक लाग क्यास पस मरे जिसमें Indian soldiers भी थे civilians भी थे army government army जो शिलंकन government है उसके army की भी थे और लिट्टे के भी members थे और total economy cost 200 dollar US dollar 200 billion का था तो बहुत सारा खर्चा हो गया और जैसा शिलंका एक poor country है तो शिलंका इतना effort नहीं कर सकता था बट इस civil war की वज़े से इतना खर्चा हुआ basically तो फिर उसके बाद शिलंकान government के उपर भी बहुत allegation लगे कि उन्होंने लडाई में बहुती excess war crimes किये हैं और innocent को मारा है तो उसके बाद कोशिश यह की जाने लगी एक United Nations Human Rights Council द्वारा की इसकी एक international जाज की जाए और शिलंकान government में जो भी दोशी पाया जाता है उसको सजा दी जाए ताकि जो अभी तमिलियन रह रहे हैं उनको कोई trust issue ना रहे अपनी government को लेके और वो आशानी से शांती से रह सके और अपनी आगे की जिन्दगी गुजार सके लेकिन शिलंकान government ने उन सार शिलंका डोमेस्टिक एक तरह से जो जो डोमेस्टिक जाँच होती है उसके लिए तयार हो चुका है और साथ ही साथ जो तमिल्स हैं उनकी grievances को redress करने के लिए भी वो ready हो चुका है यह redressal होगा आप इसको check कर लिजेगा ठीक कर लिजेगा ओके guys so अभी हम अगर present situation देखेंगे तो लिट्टे की defeat के बाद शिलंकान government जो 13th amendment था जैसा कि मैंने आपको बताया था 13th amendment के तहर शिलंकान government को जो तमिल majority areas हैं उनमें power devolute करना था basically उनको power देना था और उनको सारी political freedoms देनी थी और उनको पूरी तरह से अपने country में एक तरह से उनको मिलाना था और उनको अपना part बनाना था उनको अपना पूरा एक तरह से पार्ड बनाएंगे तो यह सारी चीजें होने के बाद फिर फाइनली तमिल्स इस चीज़ को लेके मान गए और एक political solution में मामला धन हुआ तमिल नैशनल अलाइंस जो है फिलाल जो तमिल्स को रिप्रेजेंट कर रही है उन्होंने इंडिपेंडेंट स्टेट की मांग खतम कर दी है और वो भी एक federal स्टेट की मांग में है सो अगर हम civil war in class देखें तो सबसे पहले जो स्टार्ट हुई थी वो communal एक तरह से representation जो colonial government ने divide and rule करके किया था 1920s में वहां से स्टार्ट हुई थी फिर उसके बाद सीरान government का जो सिनहाला को official language create करने का decision था उसने Tamil minority को बहुत जादा alignate किया और उनको लगा कि हम दूसरे दरजे के लोग हो गए हैं क्योंकि उनको government job से और हर important post से हटाई जाने लगा और majority का पूरा राज हो गया था ठीक है तो इन सारी चीजों से Tamilians minority जो थी यह भी आप check clear कर लीजेगा यह minority है sorry for this mistake sir and ma'am so यह dissatisfaction increase होने लगा tamilions का no no यह majority ठीक है okay यह majority ठीक है so यह majority सिन्हालीस थे उनकी जितने भी acts और policies थी उनकी वज़ए से tamilions का एक तरह से जो dissatisfaction था वो increase होने लगा यह 50s के आसपास की बात है और फिर उसके बाद उस dissatisfaction से प्रेरित होके और अपनी rights को रखने के लिए अपनी rights पूरी करने के लिए उन्होंने struggle कि और फिर armed groups बने और फिर independent state की एक तरह से मांग उठने लगी और लिट्टे का formation हुआ और फिर finally 83 से 2009 के बीच में civil war चला लिट्टे और गॉर्मेंट की बीच में और लडाईया हुई so finally government ने लिट्टे को हराया और एक political solution अभी तै हो रहा है okay so आपने देखा इस particular पूरे civil war मे कि कैसे Tamil minorities को सबसे पहले दुखी किया गया उनके सारे rights चीने गये और उनको इस extent तक ला दिया कि वो पूरी तरह stateless हो चुके थे अब उनकी rights का कोई संदक्चक नहीं था और उस चीज़ से दुखी हो कि उन्होंने हथियार उठाए और अपना एक independent state खड़ा करने की मांग की और उसको भी फिर finally कुचल दिया स्रिलंकन majority government ने और 26 साल तक लड़ाई चली ग्रिह युद्ध चला जिसमें की कई सारे wars हुए बहुत सारे लोग मरे बहुत खर्चा भी हुआ और पूरी तरह स्रिलंका की जो इस्तिती है वो नाजुक हो गई और finally 2009 में स्रिलंका ने लिट् इसके बारे में अगर आपको और कोई डाउट हो तो आप नीचे comment section में पूछे sir and ma'am और आप मुझे ये भी suggest कीजिए कि आपको ये कैसा लगा ये lesson और do suggest की मैं इसको और कैसे improve कर सकता हूं आपके लिए और कैसे comprehensible आपके लिए मैं बना सकता हूं और साथ ही साथ review कीजिए do give me five stars if you think it's good for you and it's beneficial for you please share भी कीजिए इस वीडियो को अपने friends के साथ अपने relatives के साथ जो आपको लगता है कि ये देखके उनको benefit हो सकता है और इस particular link में आप मेरे सारे course सारे videos देख सकते हैं and आप मुझे follow भी कर सकते हैं so मैं आपको मिलूंगा किसी और topic के साथ next day and till then have a awesome day thanks for watching this particular lesson have a nice day sir and ma'am